नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ba 2nd year के 4th semester में आपका जो सब्जेक्ट है psychology यानी कि मनोविज्ञान, उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और psychology के अंदर जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं उन आने वाले क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, पैनिक विकृति क्या है। पहला प्रश्न कह रहा है कि पैनिक विकृति क्या है, यहाँ पे आपको पैनिक विकृति के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, रूपांतर विकृति का स्वरूप बताइए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो रूपांतर विकृति है, यहाँ पे आपको रूपांतर विकृति का स्वरूप बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिगम अक्षमता पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो अधिगम अक्षमता है, यहाँ पे आपको अधिगम अक्षमता पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, डिस्केलकुलिया के लक्षण क्या है। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो डिस्केलकुलिया है उसके लक्षण क्या है, यहाँ पे आपको डिस्केलकुलिया के लक्षण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, काया रूप विकृतियों के लक्षण को सूचीबद्ध कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो काया रूप विकृति है उसके क्या लक्षण है, यहाँ पे आपको काया रूप विकृतियों के लक्षण बताना है और उसको सूचीबद्ध करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोविदलता के चार प्रकार बताइए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो मनोविदलता है, यहाँ पे आपको मनोविदलता के चार प्रकार बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोविच्छेदी स्मृति लोप क्या है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि मनोविच्छेदी स्मृति लोप क्या है, यहाँ पे आपको मनोविच्छेदी स्मृति लोप के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, फोबिया के प्रमुख कारणों का उल्लेख कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो फोबिया है उसके प्रमुख कारण क्या है, यहाँ पे आपको फोबिया के प्रमुख कारणों का उल्लेख करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, सामान्यता तथा असामान्यता संबंधित तीन दृष्टिकोण बताइए। नवा क्वेश्चन कह रहा है जो सामान्यता है तथा जो असामान्यता है, यहाँ पे आपको सामान्यता तथा असामान्यता संबंधित तीन दृष्टिकोण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोविकृति विज्ञान को परिभाषित कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो मनोविकृति विज्ञान है, यहाँ पे आपको मनोविकृति विज्ञान की परिभाषा लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोग्रस्तता बाध्यता मनस्ताप के लक्षण बताइए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो मनोग्रस्तता बाध्यता मनस्ताप है, यहाँ पे आपको मनोग्रस्तता बाध्यता मनस्ताप के लक्षण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वियोजनात्मक व्यवहार क्या है। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है कि वियोजनात्मक व्यवहार क्या है, यहाँ पे आपको वियोजनात्मक व्यवहार के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, उत्साह विषाद मनोविकृति क्या है। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि उत्साह विषाद मनोविकृति क्या है, यहाँ पे आपको उत्साह विषाद मनोविकृति के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, दुर्भीति या फोबिया के लक्षण बताइए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो दुर्भीति या फोबिया है, यहाँ पे आपको दुर्भीति या फोबिया के लक्षण बताना है। तो टोटल आपके चौदह क्वेश्चन हो गए जो आप अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, असामान्य मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो असामान्य मनोविज्ञान है, यहाँ पे आपको असामान्य मनोविज्ञान की परिभाषा लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, डी एस एम फाइव का उद्देश्य क्या है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो डी एस एम फाइव है उसका क्या उद्देश्य है, यहाँ पे आपको डी एस एम फाइव का उद्देश्य बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, चिंता की विशेषताएं बताइए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो चिंता है उसकी क्या विशेषता होती है, यहाँ पे आपको चिंता की विशेषताएं बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, दुर्भीति के कारण बताइए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो दुर्भीति है उसके क्या कारण होते हैं, यहाँ पे आपको दुर्भीति के कारण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, दर्द विकृत क्या है, इसके लक्षणों को बताइए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है कि दर्द विकृत क्या है, यहाँ पे आपको दर्द विकृत के बारे में बताना है और इसके लक्षणों को भी बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, रूपांतर हिस्टीरिया या रूपांतर विकृति की अवधारणा स्पष्ट कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो रूपांतर हिस्टीरिया है या जो रूपांतर विकृति है, यहाँ पे आपको रूपांतर हिस्टीरिया या रूपांतर विकृति की अवधारणा को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, कन्वर्जन हिस्टीरिया के कारण क्या है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो कन्वर्जन हिस्टीरिया है उसके क्या कारण है, यहाँ पे आपको कन्वर्जन हिस्टीरिया के कारण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पैनिक विकृति के लक्षण बताइए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो पैनिक विकृति है उसके क्या लक्षण हैं, यहाँ पे आपको पैनिक विकृति के लक्षण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, आत्मविस्मृति के लक्षण बताइए। नवा क्वेश्चन कह रहा है जो आत्मविस्मृति है, यहाँ पे आपको आत्मविस्मृति के लक्षण बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, द्विध्रुवीय विकृति का उपचार बताइए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो द्विध्रुवीय विकृति है, यहाँ पे आपको द्विध्रुवीय विकृति का उपचार बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोविकृति के व्यवहारिक प्रारूप को स्पष्ट कीजिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो मनोविकृति के व्यवहारिक प्रारूप है, यहाँ पे आपको मनोविकृति के व्यवहारिक प्रारूप को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोविजलता के हेबेफ्रेनिक रूप को स्पष्ट कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो मनोविजलता के हेबेफ्रेनिक रूप है, यहाँ पे आपको हेबेफ्रेनिक रूप को स्पष्ट करना है। अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, लर्निंग डिसेबिलिटी क्या है। तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है कि लर्निंग डिसेबिलिटी क्या है, यहाँ पे आपको लर्निंग डिसेबिलिटी के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के संकेत या लक्षण बताइए। चौदहवां क्वेश्चन कह रहा है जो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर है, यहाँ पे आपको ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर के संकेत बताना है या फिर उसके लक्षण बताना है। तो ये टोटल आपके चौदह क्वेश्चन हो गए जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे।
तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है डी एस एम फाइव क्या है, डी एस एम फाइव के प्रमुख परिवर्तन बताइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि डी एस एम फाइव क्या है, यहाँ पे आपको सबसे पहले डी एस एम फाइव के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको डी एस एम फाइव के प्रमुख परिवर्तन बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोग्रस्तता बाध्यता मनस्ताप के लक्षणों एवं कारणों को स्पष्ट कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो मनोग्रस्तता बाध्यता मनस्ताप है, यहाँ पे आपको मनोग्रस्तता बाध्यता मनस्ताप के लक्षणों एवं कारणों को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, दुर्भीति चिंता विकृति के लक्षणों एवं कारणों पर प्रकाश डालिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो दुर्भीति चिंता विकृति है, यहाँ पे आपको दुर्भीति चिंता विकृति के लक्षणों के बारे में बताना है और उसके कारणों पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, द्विध्रुवीय विकृति की विवेचना कीजिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो द्विध्रुवीय विकृति है, यहाँ पे आपको द्विध्रुवीय विकृति की विवेचना करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, मनोविदलता की प्रकृति, लक्षण व कारण पे प्रकाश डालिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो मनोविदलता है, यहाँ पे आपको मनोविदलता की प्रकृति बताना है, लक्षण बताना है और उसके कारण पे प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, पढ़ना विकार क्या है, पठन विकार के प्रकार, कारण तथा उपचारों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि पढ़ना विकार क्या है, यानी कि पठन विकार क्या है, यहाँ पे आपको पठन विकार के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको पठन विकार के प्रकार बताना है, कारण बताना है तथा उसके उपचारों का संक्षिप्त में वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, मद्य व्यसन के कारणों तथा व्यवहारगत परिभाषाओं का वर्णन कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो मद्य व्यसन है, यहाँ पे आपको मद्य व्यसन के कारणों के बारे में बताना है तथा उसकी व्यवहारगत परिभाषाओं का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, धूम्रपान संबंध विकृति पर एक लेख लिखिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो निकोटीन धूम्रपान संबंध विकृति है, यहाँ पे आपको निकोटीन धूम्रपान संबंध विकृति पर एक लेख लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अवधान अभाव या अति सक्रियता विकृति से आप क्या समझते हैं, इसके कारणों पर प्रकाश डालिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो अवधान अभाव या अति सक्रियता विकृति है उससे आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले अवधान अभाव के बारे में बताना है या फिर अति सक्रियता विकृति के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको इसके कारणों पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, बौद्धिक अक्षमता की अवधारणा स्पष्ट कीजिए, बौद्धिक अक्षमता के कारण तथा नैदानिक चित्र को स्पष्ट कीजिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो बौद्धिक अक्षमता है, यहाँ पे आपको सबसे पहले बौद्धिक अक्षमता की अवधारणा को स्पष्ट करना है, उसके बाद आगे आपको बौद्धिक अक्षमता के कारण बताना है तथा उसके नैदानिक चित्र को स्पष्ट करना है। तो ये टोटल आपके दस क्वेश्चन हो गए जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं पे स्किप करता हूँ और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।